किसान पुत्री सोभाजादों के तरफ से आप सभी को नमस्कर मैं अपने भारत वर्ष के सभी नागरी को तहे दिल से हर्दिक परणाम अभिनंदन करती हूँ और मैं आप सब लोगों के बीचे बताने आई हूँ कि जो भी जो सिस्टम है जो भारत का समिल्धान है उसमें राजनितिक जो दल वाले जो लोग है उनका बहुत ज़्यादा इसमें घुनका है और बीते 73 वर्षों के बाद भारत की जो राजनिति जो हो रही है या भारत के जो क्रांतिकारी जो सहीद हुए है मा भारती के आचल किलाज को बचाने के लिए, जो अपने प्रानों की जवाहूती दिये हैं, क्या उनका सही में बरतमान राजनितिक पार्टियां अपना फर्ज निभा रही हैं, अगर निभा रही हैं तो आप लोग उनके साथ रही हैं, और आप लोगों की मंगल कामनाय मनमता पार्टि नाम से राजनितिक दलकाब अस्थापना पिछले वर्ष 2019 नवंबर में की, जिसका तीन टोफिया चोकलेट चुनावचिन भारत निर्वाचन आयोग से मुझे मिला हैं, और मैं भारतीय मनमता को बचाने के लिए, और अभी की जो बरतमान जो राजनितिक मे ये कोड जैसा जो जातिवाद है, धनवानों की बहुलता है, अच्छे और सिछावीद लोगों की संख्या मात रह गई है, उन्स सवों के विप्रित भारतिय मनमता को बचाने के लिए, मनमता वादी सिरांत पे काम करने के लिए, मनमता सर्वसर्वरा धर्म है, इसको सीद कर दिखाने के लिए, नारी सक्ति को प्रथम अस्थान देने के लिए, भारतिय मनमता पार्टी का स्थापना किया गया है, और हम जैसे जितने भी जो समास सेवी, जो मनमता वादी विचार के जो लोग हैं, भारतिय मनमता पार्टी से अधिक से अधिक आप लोग जूरे, और और जो लोगों का जो लक्ष है मनावतावादी इससे हम लोग कभी बिचलित न हो एक डिर इछा सक्ती के साथ जैसे हिमाले पर्वत अडिग है उसी तरीका से हम लोग को अपने विष्वास φ्ट करना होगा और इसी विश्वास के साथ भारतिये मनवता को बचाने के लिए अपने पत की ओर आगे बरना है तो आए मिलकर के हम लोग भारतिये मनवता पार्टी के साथ आगे की ओर काम करे और भारतिये मनवता पार्टी का राष्ट्रिये करयाले बिहार में है जो की पतना में है झाल झाल